तो जैसा ही दोस्तों आप सामने मेरे हाथ में ये जो चीज़ देख पा रहे हैं, केवल इस चीज़ का यूज करने से आपका टमाटर का पौधा फल और फूलों से भर जाएगा। तो स्वागत है आप सभी का हमारे green pari gardening चैनल पर। यदि आपने भी टमाटर का पौधा अपने घर पर किसी पॉट में या फिर ज़मीन पर लगाया हुआ है और उस पर फल और फूल बहुत ही कम आते हैं, या फिर आपके पौधे की जो ग्रोथ है वो रुक गई है, आपका पौधा अच्छी तरीके से ग्रो नहीं कर रहा है, या फिर आपके पौधे पर जो फूल आता है वो फल बनने से पहले ही झड़ जाता है, या फिर आपके पौधे पर फल सड़कर गिर रहे हैं, तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। मैं इस वीडियो में टमाटर के पौधे से रिलेटेड कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ जिससे आपका जो टमाटर का पौधा है वो पूरी तरीके से फल और फूलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा ही दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, ये हमारा टमाटर का पौधा है जिसे हमने अपने खेत में लगाया हुआ है। और दोस्तों आप देखिए ये जो टमाटर का पौधा है इस पर कितनी ज़्यादा फल और फूल आए हुए हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुच्छों में टमाटर लगे हुए हैं और एक गुच्छे पर लगभग छः से सात टमाटर आए हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने ज़्यादा जो है फल आए हुए हैं। इसी तरीके से ये जो टमाटर का पौधा है ये पूरी तरीके से फलों से भरा हुआ है। चलिए मैं आपको और भी फल दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप इसी तरीके से अपने टमाटर के पौधे से इतने ज़्यादा फल और फूल प्राप्त कर पाएंगे। केवल इस वीडियो में मैं आपको जो फर्टिलाइज़र बताने वाला हूँ उसको डालने के बाद। तो दोस्तों यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ये देखिए सामने कितनी ज़्यादा जो है फल आए हुए हैं। चलिए अब हम बात करेंगे टमाटर के पौधे की देखभाल के बारे में, क्योंकि पौधे की देखभाल भी बहुत ज़रूरी है। यदि हम पौधे की देखभाल अच्छी तरीके से करेंगे तो पौधा अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। तो चलिए बात करते हैं पौधे की केयर टिप्स के बारे में। तो दोस्तों हमें अपने टमाटर के पौधे को किसी ऐसी जगह पर लगाना है जहां पर लगभग छः से सात घंटे की सनलाइट आती हो, क्योंकि पौधे को धूप मिलना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद बात आती है कि पौधे में पानी कितना देना चाहिए। तो दोस्तों हमें अपने पौधे की जो मिट्टी है उसमें हमेशा हल्की सी पानी की नमी बनाए रखनी है। हमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, क्योंकि ओवर वाटरिंग करने से हमारे पौधे पर जो फूल आते हैं वो झड़ जाते हैं और हमारे पौधे पर फल बहुत ही कम बनता है। और ना ही हमें कम पानी देना है, क्योंकि यदि हम पौधे में कम पानी देंगे तो हमारा पौधा सूखने लगेगा और पौधा अच्छी तरीके से ग्रो भी नहीं कर पाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि हमें अपने पौधे में कौन सा फर्टिलाइज़र वगैरह यूज करना चाहिए। तो दोस्तों आप कोई भी फर्टिलाइज़र यूज करें या ना करें, लेकिन आप अपने पौधे में वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद का इस्तेमाल ज़रूर करें।
तो दोस्तों, ये बहुत ही साधारण सा तरीका है पौधे से फल और फूल पाने का। और गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल तो आप किसी भी पौधे में कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसका इस्तेमाल आपको कितना करना है। आप 100 से 150 ग्राम वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद ले सकते हैं और पौधे की अच्छी तरीके से गुड़ाई करके उसमें डाल सकते हैं। जब भी आप फर्टिलाइज़र वगैरह यूज़ करें तो आपको अपने पौधे की जो मिट्टी है उसकी गुड़ाई ज़रूर करनी है, क्योंकि गुड़ाई करने से पौधे की जो ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छी तरीके से चलती है और पौधे की जो रूट्स हैं वो अच्छी तरीके से ग्रो करती हैं, जिससे हमारे पौधे पर फल और फूल ज़्यादा आते हैं और पौधा ग्रीन और हेल्दी भी रहता है। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ उस फर्टिलाइज़र के बारे में जिसको मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था। जिस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने से आप देख सकते हैं ये जो हमारा टमाटर का पौधा है ये पूरी तरीके से फल और फूलों से भरा हुआ है। और दोस्तों, ये जो टमाटर का पौधा है इस पर लगभग 15 से 20 केजी टमाटर आए हुए हैं। और यदि आप अच्छी तरीके से फर्टिलाइज़र वगैरह अपने पौधे में समय पर यूज करते रहेंगे तो आपके पौधे पर फल और फूल इसी तरीके से आते रहेंगे। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ उस फर्टिलाइज़र के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, फर्टिलाइज़र बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक बर्तन लिया हुआ है और जिसमें हमने लगभग पाँच सौ एम एल वाटर लिया हुआ है। इसके अलावा आप सामने मेरे हाथ में ये जो चीज़ देख पा रहे हैं ये है हल्दी। इसका इस्तेमाल करने से आपके पौधे पर यदि किसी भी तरह का फंगस या कीड़े वगैरह का अटैक है तो वो पूरी तरीके से दूर हो जाएगा और पौधा जो है अच्छी तरीके से ग्रो करने लगेगा। तो यहाँ पर हमने लगभग आधा चम्मच हल्दी ली हुई है। इसके बाद दोस्तों आपको एक और चीज़ लेनी है जिसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा ही दोस्तों आप सामने मेरे हाथ में ये जो चीज़ देख पा रहे हैं ये चाय पत्ती है, जो कि बिल्कुल फ्रेश चाय की पत्ती है और यहाँ पर हमने लगभग एक चम्मच ली हुई है। तो इसको भी हम इस आधा लीटर पानी में डाल देंगे और डालने के बाद दोस्तों हम इसको अच्छी तरीके से इस पानी में घोल लेंगे ताकि ये जो फर्टिलाइज़र है ये पूरी तरीके से बनकर तैयार हो सके। तो दोस्तों ये जो चाय की पत्ती है इसका इस्तेमाल यदि आप अपने पौधे पर करते हैं तो आपके पौधे पर ढेर सारे फल और फूल आएंगे। पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरीके से चलेगी, पौधा ग्रीन और हेल्दी भी रहेगा। तो चलिए दोस्तों मैं इसको अच्छी तरीके से घोल लेता हूँ। तो सामने आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने इसको घोलना शुरू कर दिया है ताकि ये जो फर्टिलाइज़र है ये अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो पाए और इसका यूज हम अपने टमाटर के पौधे में कर पाएँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं मैंने इसको घोल लिया है और अब ये जो फर्टिलाइज़र है ये पूरी तरीके से तैयार है हमारे टमाटर के पौधे में डालने के लिए। तो चलिए मैं इसको अब अपने टमाटर के पौधे की जो मिट्टी है उसमें डाल देता हूँ।
तो आपको इसी तरीके से इस फर्टिलाइज़र को तैयार करना है और अपने पौधे में इसका यूज करना है। तो जैसा ही दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर हमने अपने टमाटर के पौधे की जो मिट्टी है वो कुछ इस तरह की बनाई हुई है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अपने पौधे की जो मिट्टी है उसमें हल्की सी पानी की नमी बनाई हुई है ताकि पौधा अच्छी तरीके से ग्रो करता रहे। अब चलिए मैं इसकी गुड़ाई कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप सामने देख पा रहे हैं मैंने अपने पौधे की जो मिट्टी है उसकी गुड़ाई कर ली है और गुड़ाई मैंने लगभग एक से डेढ़ इंच गहरी ही की है। इसी तरीके से आपको भी अपने पौधे की जो मिट्टी है उसकी गुड़ाई करनी है फर्टिलाइज़र यूज करने से पहले। अब चलिए हमने जो फर्टिलाइज़र तैयार किया हुआ था इसको भी हम डाल देते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको इस फर्टिलाइज़र को यूज करना है अपने टमाटर के पौधे में। तो चलिए मैं इसको डाल देता हूँ। तो दोस्तों आपको हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.